हेलो dear students, एक बार फिर से स्वागत है आप सभी का Yare Chemistry Classes में। और आज हम लोग पढ़ेंगे organic chemistry class 11th unit 12। Okay, ये पार्ट 5 है वीडियो का। मैंने इससे पहले 4 वीडियोस डाल रखे हैं, उसका प्लेलिस्ट आपको मिलेगा चैनल पे, वहाँ से जाके आप जो आपके लिए यूज़फुल हो, जो आपको नहीं आता है, आपको सीखना है, वो वीडियो वहाँ से आप देख लीजिएगा। पॉसिबल होगा तो मैं लिंक डिस्क्रिप्शन बॉक्स में भी दे दूँगी। ओके, तो चलिए आज के क्लास की बात कर लेते हैं कि आज के क्लास में पढ़ेंगे क्या हम लोग, structural representation of organic compound. Okay, तो देखिए यहाँ पे क्या है, ये छोटा सा टॉपिक है, ये बहुत छोटा सा टॉपिक है कि स्ट्रक्चरल रिप्रेजेंटेशन सारे बच्चे को पता होगा, बट फिर भी कुछ ऐसे बच्चे होते हैं या कुछ ऐसे बच्चे होंगे जिनको आने के बाद भी गलती हो जाती है। आप अगर इलेवेंथ में हैं, ट्वेल्थ के बाद आप आईआईटी का एग्ज़ाम देंगे, नीट का एग्ज़ाम देंगे, तो वहाँ पे भी जब nomenclature से रिलेटेड क्वेश्चन आते हैं तो क्या होता है, वहाँ कंडेंस्ड फॉर्म में फार्मूला होता है, बच्चे हड़बड़ी में बिना समझे बुझे उस किसी तरह से कुछ भी लिख देते हैं। ठीक है, तो उस टाइप से क्या करना है, वहाँ पे आपको क्या करना है कि कंडेंस्ड फॉर्मूले को किस तरह से कंप्लीट फार्मूला में कन्वर्ट किया जाता है या कैसे यूज करते हैं फार्मूला को, ये मैं आपको यहाँ पे बताऊंगी। यानी कि ये जो पढ़ना है छोटी सी चीज़ है लेकिन काम की चीज़ है। सिलसिले बार से चैप्टर पढ़ोगे आप तो पकड़ बहुत अच्छी बनेगी चैप्टर के ऊपर, और बाद में चल के कंपटीशन के लिए आपको ज़्यादा परेशानी का सामना नहीं करना पड़ेगा। ओके, तो चलिए, अगर आप चैनल पर नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब कीजिएगा और बेल आइकन को ऑल पर प्रेस कीजिएगा ताकि नोटिफिकेशन आपको मिले। अगर आप ऑल पे नहीं करते हैं तो नोटिफिकेशन आप तक नहीं पहुंचता है और आप वीडियोस नहीं देख पाते हो। तो चलिए स्टार्ट करते हैं आज का वीडियो। ठीक है, तो देखिए सबसे पहली बात कि स्ट्रक्चरल रिप्रेजेंटेशन का मतलब होता है कि किसी भी ऑर्गेनिक, यहाँ हम लोग organic chemistry पढ़ रहे हैं इसलिए हम लोग organic chemistry की बात करेंगे कि organic chemistry में organic compounds को कितने तरीके से रिप्रेजेंट कर सकते हैं। इसकी स्टोरी मैं आपको इतना सा बता दूं कि क्यों इतना इतना फॉर्म क्यों पढ़ना पड़ता है इसका, कि जैसे जैसे organic chemistry में डिटेल में जाने लगे लोग, जब organic chemistry में आपका organic compounds in the laboratory तैयार होने लगा तो नंबर ऑफ compounds बनने लगे इसके, जिसमें कार्बन की संख्या बहुत ज़्यादा ज़्यादा होती है। तो वैसे केसेस में अगर वैसे कंपाउंड का फॉर्मूला लिखा जाए lewis structure से, लेविस या डॉट स्ट्रक्चर जिसे बोलते हैं, तो उसके थ्रू, तो क्या होगा, बहुत वक्त लग जाता है और एक ही फार्मूला लिखते लिखते सारा समय ख़त्म हो जाएगा। तो जब देखिए आवश्यकता ही आविष्कार की जननी है, ये हर कोई जानता है। होता क्या है, जब आपको परेशानी आती है आपके सामने तो क्या होता है कि उस परेशानी को दूर करने के लिए आप क्या कर सकते हो वो आप करते हो। तो उसी तरीके से पहले lewis dot structure आया। इस परेशानी इस ये, ये बहुत लेंदी होता है बनाना और हमेशा आप कन्वीनियंट नहीं होता है किसी भी कंपाउंड को lewis dot structure में हमेशा शो करना, है ना। तो इसको ओवरकम करने के लिए dash structure आया, इसको भी ओवरकम करने के लिए condensed structure आया, और सबसे इजी गोइंग होता है bond line structure, जो कि आप अगर केमिस्ट्री में बहुत ज़्यादा पढ़ाई करोगे आगे चल के भी तो bond line structure का ही काम होता है, ये सारे स्ट्रक्चर का उतना इस्तेमाल नहीं होता है। लेकिन dash structure जो यहाँ पे है ये अपने आप में बहुत इंपॉर्टेंट है organic chemistry के लिए। मैं आपको यहाँ पे मार्क कर रही हूँ, ध्यान दीजिएगा। dash structure या complete structure जिसे बोलते हैं, ये जानना बहुत ज़रूरी होता है लिखना, क्योंकि जब मैकेनिज्म की बात आती है यानी नेम रिएक्शन बनाने की बात आती है, वहाँ पे जब आप complete structure लिखते हैं तभी आप मैकेनिज्म को ईजिली समझ पाते हैं। क्लियर? तो यहाँ तक तो कहानी हो गई कि कैसे कैसे आविष्कार होता चला गया हर चीज़ का। अब हम लोग सबसे पहले lewis structure पढ़ेंगे, जो कि आप मॉलिकुलर मॉलिकुलर केमिकल बॉन्डिंग में आपने पढ़ रखा है, ठीक है, केमिकल बॉन्डिंग में पढ़ा हुआ है आपने। लेकिन यहाँ पे बस एक इंट्रो दूंगी मैं लेविस lewis structure का, और उसके बाद हम लोग dash structure, condensed structure और bond line structure को पढ़ते चले जाएंगे। ओके, तो यहाँ देखिए lewis structure हम लोग देखेंगे organic compound के लिए। तो सबसे पहले मेथेन, तो आपको lewis structure के अंदर क्या होता है, जो सेंट्रल एटम है उसको लिख दिया जाता है, उसके आउटर मोस्ट में जो इलेक्ट्रॉन होता है, कार्बन का कितना होता है, दो और चार, क्योंकि एटॉमिक नंबर छः है तो दो और चार, तो चार इलेक्ट्रॉन। तो आप क्या करेंगे, चार इलेक्ट्रॉन इसके चारों तरफ फैला देते हैं, और चार हाइड्रोजन है तो चार हाइड्रोजन ऐसे करके शेयरिंग करेगा, अपना अपना एक एक इलेक्ट्रॉन लेके हाइड्रोजन आएगा। तो इस तरीके से क्या हो जाता है कि कार्बन का ऑक्टेट पूरा हो गया, इसको पूरा कवर कर लेंगे तो ऑक्टेट कंप्लीट हो गया कार्बन का, और हाइड्रोजन का कम, ये पर्टिकुलरली हर हाइड्रोजन का अपना डुएट कंप्लीट हो गया। क्लियर? उसी तरह से देखिए एथेन में क्या हो जाएगा, एथेन में क्या है, कार्बन और कार्बन कार्बन ही लिंकिंग होता है, ये मैंने आपको बताया है अपने पहले वाले वीडियो में, वहाँ से आप देखें, ठीक है। फिर हाइड्रोजन छः है इसके पास, ठीक है ना। तो ये देखिए, तो आपका छः हाइड्रोजन है तो आप हाइड्रोजन को तीन यहाँ पे ऐसे सजा देते हैं, इधर भी इस कार्बन के साथ भी टेट्रावैलेंसी पूरा करेगा कार्बन। तो करना क्या है, अब देखिए यहाँ पे इस कार्बन का चार इलेक्ट्रॉन होगा तो एक दो तीन और एक चार, फिर इस कार्बन का भी चार इलेक्ट्रॉन तो एक दो तीन चार। क्लियर? अब हर एक हाइड्रोजन अपना अपना एक एक इलेक्ट्रॉन, चूंकि उसके आउटर मोस्ट में एक ही इलेक्ट्रॉन है तो लेकर यहाँ शेयरिंग करेगा। तो यहाँ ये सब शेयरिंग कर लिया और आपस में यहाँ कार्बन को चूंकि टेट्रावैलेंसी पूरा करना ही करना है कार्बन को, तो क्या किया, इधर से तीन वैलेंसी हो गया और कार्बन कार्बन जुड़ेगा तो चौथा वैलेंसी होगा, इसलिए यहाँ पे भी वैलेंसी हुआ, ठीक है। उसी तरीके से यहाँ पे भी आप हाइड्रोजन का एक इलेक्ट्रॉन एक इलेक्ट्रॉन शो कर देंगे, तो ये हो जाता है lewis structure. क्या आपको लगता है कि पॉसिबिलिटी है अगर बड़ा बड़ा एलिमेंट लिखना होगा, सॉरी बड़ा बड़ा कंपाउंड लिखना होगा तो उसमें इतना डॉट डॉट डाल के लिखना और समझना दोनों ही कठिन होता है। यहाँ देखिए ये एथीन है, ठीक है, तो इसमें क्या करोगे आप, कार्बन है कार्बन है, कार्बन के आउटर मोस्ट में चार इलेक्ट्रॉन है, यहाँ पे हाइड्रोजन दो ही है, तो एक कार्बन के पास दो हाइड्रोजन, एक कार्बन के पास दो हाइड्रोजन, तो हाइड्रोजन से तो दो ही वैलेंसी मिलेगा, तो यानी कि कार्बन कार्बन के बीच डबल वैलेंसी बनेगा तभी कार्बन का टेट्रावैलेंसी कंप्लीट होगा। तो एक कार्बन का दो इलेक्ट्रॉन यहाँ लिखा, एक इलेक्ट्रॉन इसके पास, एक इलेक्ट्रॉन इसके पास, चार इलेक्ट्रॉन हो गया। उसी तरीके से इसका एक इलेक्ट्रॉन, इस कार्बन का दो इलेक्ट्रॉन लिख दिया, एक इलेक्ट्रॉन यहाँ, एक इलेक्ट्रॉन यहाँ, तो चार इलेक्ट्रॉन हो गया। अब हाइड्रोजन अपना अपना एक एक इलेक्ट्रॉन लेकर रहेगा खड़ा। और देखिए इस तरीके से ये एथीन का फॉर्मूला आगे चल के मैं बताऊंगी आपको, सी डबल बॉन्ड सी होता है ना, इस तरीके का। तो ये यहाँ पे ये जो फॉर्मूला आप देख रहे हैं ये lewis dot structure है, लेविस structure या डॉट structure इसी को कहते हैं। तो ये बहुत कॉम्प्लिकेटेड हो जाता है लिखना, बहुत मुश्किल हो जाता है जब बड़े बड़े compounds आते हैं। तो इसी को, इसी चीज़ को और छोटा करने के लिए डैश फार्मूला या कंप्लीट फार्मूला आता है। देखिए इसी में हम लोग पढ़ लेंगे सेकंड नंबर, हेड, हेडिंग में आपको बाद में लिख दूंगी, अभी समझ लो आप सिर्फ। यहाँ पे क्या करना है, तो ये देखिए लेविस structure आपने अभी देखा, जस्ट इसी चीज़ को यहाँ पे जो आप देख रहे हैं बॉन्डेड पेयर इलेक्ट्रॉन, यानी जो शेयरिंग इलेक्ट्रॉन हो रहा है दो एटम्स के बीच में, उस चीज़ में इलेक्ट्रॉन को ना दिखाकर आप डैश से दिखाना शुरू कर दें ऐसे। जैसे देखिए मेथेन का जो बना तो कार्बन और हाइड्रोजन के बीच दो इलेक्ट्रॉन है तो ऐसे कर दिया, कार्बन और हाइड्रोजन के बीच दो इलेक्ट्रॉन, इसके में भी दो इलेक्ट्रॉन, इसमें भी दो इलेक्ट्रॉन, तो इसी को कहते हैं डैश फार्मूला। यानी जहाँ जब हम लोग कार्बन की जगह पे डैश का इस्तेमाल करते हैं तो उसको डैश फार्मूला या कंप्लीट फार्मूला भी आप कह सकते हैं। यही है इसका कंप्लीट फार्मूला। उसके बाद देखिए ये वाला जो सेकेंड एग्जाम्पल है, आप अपनी वीडियोज़ में देखते जाइए। तो यहाँ पे क्या है, जैसे कार्बन कार्बन के बीच दो इलेक्ट्रॉन का शेयरिंग हो रहा है तो दो इलेक्ट्रॉन से एक बॉन्ड बनेगा, एक डैश बनेगा, चार इलेक्ट्रॉन होगा तो दो बॉन्ड बनेगा। ये सब बताया गया है आपको, केमिकल बॉन्डिंग में भी मैंने बताया है आपको, वीडियोज़ आप देख सकते हैं, चैनल पे अवेलेबल है। यहाँ देखिए तो कार्बन कार्बन सिंगल बॉन्ड, फिर इधर से हाइड्रोजन के साथ सिंगल बॉन्ड, ये जो आप देख रहे हैं ना यही है डैश फॉर्मूला। तो कोई कोई मुश्किल नहीं है इसको समझना। उसी तरीके से इसको देखेंगे तो C double bond C, single bond H, single bond H, single bond H, single bond H, तो ये जो कहलाया इसी को कहेंगे डैश फार्मूला। क्यों? ये डैश है और एक डैश जो होता है वो टू इलेक्ट्रॉन को शो करता है, यानी आप ये कह सकते हैं बॉन्डेड पेयर इलेक्ट्रॉन को दिखाता है, बॉन्डेड पेयर इलेक्ट्रॉन को दिखाएगा। तो जो बॉन्डेड पेयर है वो डैश से दिखा देंगे, लेकिन अगर किसी एलिमेंट के ऊपर लोन पेयर इलेक्ट्रॉन है तो उसके ऊपर लोन पेयर अपना एज it is रहता है। ठीक है, तो ये समझ में आपके आ गया डैश फॉर्मूला क्या है। अब हम लोग देखेंगे कंडेंस्ड फॉर्मूला क्या है। तो नाम से ही देखिए क्लियर है, कंडेंस्ड फॉर्मूला मतलब कि किसी फॉर्मूला का कंडेंस फॉर्म यानी छोटा, उसको आप क्या करोगे, कंडेंस कर दोगे, छोटा फॉर्म में ला दोगे, लंबा लंबा लिखा होगा उसको छोटा कर देंगे, है ना। तो उसको देख लेते हैं हम लोग एग्जाम्पल से, बस फटाक से सिर्फ समझना है आपको।
तो यहाँ देखिए कंडेंस structure का मतलब हुआ कि जो डैश structure आपने लिखा ना उसके छोटे फॉर्म को पहले समझ लीजिए। तो जैसे जैसे मैंने पहले लिखा था ना lewis structure के समय, जैसे यहाँ सी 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 एच फोर जो है अगर आप इसको इस तरीके से लिखते हो तो ये कंडेंस फॉर्म हुआ। जैसे एथेन है तो एथेन को अगर आप C H three C H three form में लिखते हो तो ये भी कंडेंस फॉर्म हुआ, या फिर इसको आप सी टू एच सिक्स भी लिखते हो तो ये भी कंडेंस फॉर्म हुआ। या फिर जैसे एथीन यहाँ पे दिया हुआ है तो C double bond C C H two और एच टू इसको लिखते हो तो ये भी कंडेंस फॉर्म हुआ। तो ये छोटे छोटे का फॉर्म कंडेंस हुआ और इसका बहुत इस्तेमाल होता है। nomenclature जब आप पढ़ते हैं तो इस तरीके से लिखकर ही हम लोग nomenclature लिखना सीखते हैं। फिर देखिए आप अगर सपोज that कि इस तरीके से कहीं लिखा हुआ है C H three C H two C H two C H two इस टाइप से ढेर सारा लिखा हुआ है और सी एच थ्री इस तरीके से, तो इसको कंडेंस फॉर्म में करने के लिए आप क्या कर सकते हैं कि इस तरीके से लिख सकते हैं सी एच थ्री और सी एच टू कितनी बार है, एक दो तीन चार, तो सी एच टू लिख के इसको फोर कर सकते हैं और सी एच थ्री लिख सकते हैं। तो ये क्या हो गया, ये भी, ये देखिए ये क्या है अपने आप में कंडेंस फॉर्म है, इसका भी कंडेंस फॉर्म ये हो गया, यानी ये कंप्लीट कंडेंस हो गया, यानी छोटे से छोटे फॉर्म में आपने ला दिया। ये भी चूंकि यहाँ पे बॉन्डिंग शो किया गया तो ये डैश फॉर्मूला के रूप में भी दिखता है आपको, क्योंकि बॉन्डिंग दिखाना है, लिंकिंग आपको दिखाना होता है, लेकिन इसी को कंडेंस कर दिया तो इस तरीके से लिख दिया। सपोज that कि यहाँ सी एच थ्री नहीं होके कुछ और होता, या फिर मान लीजिए कि मतलब कंडेंस करने के लिए आपके देखिए एक्सरसाइज में भी है, एक्सरसाइज का एक क्वेश्चन मैं बताती हूँ आपको। तो ये देखिए आपका क्या है, इस तरीके से है, ये आपका प्रॉब्लम 12.5 का है ए, जैसे लिखा हुआ है H O C H two C H two C H two C H two C H C H three C H C H three C H three, okay. तो इस तरीके से दिया है, इसको कह रहा है कि कंडेंस फॉर्म में कीजिए। तो आपको क्या देखना है कि एच ओ यहाँ पे क्या है, हिट्रो है, तो आपको एच ओ को छोड़ देना है। फिर C H two C H two C H two कितनी बार, एक दो तीन चार बार, तो आप क्या कर सकते हैं सी एच टू को चार बार ऐसे करके कंडेंस कर सकते हैं। उसके बाद आता है C H three C H C H three, तो देखिए यहाँ पे आपको ये यहाँ पे ये थ्री नहीं है, ये यहाँ थ्री है, ठीक है, तो सी एच थ्री हो गया, ठीक है। उसके बाद आपका जो है यहाँ पे क्या है सी एच सी एच थ्री और सी एच थ्री, तो सी एच लिख सकते हैं, और ये जो सी एच थ्री है ना इसको आप होल ट्वाइस कर सकते हैं, यानी यहाँ पे ये है और ये है, दोनों मिल के दो हो गया, तो ये क्या हो गया, कंडेंस हो गया। तो ये कंडेंस फॉर्म है। तो ये लिखना आना चाहिए, क्योंकि कभी-कभी क्या होगा nomenclature के समय में यही दिया रहेगा और कहेगा nomenclature इसका लिखिए, इसका नाम लिखिए, आईयूपैक नेम। तो आईयूपैक नेम लिखने के लिए पहले इसको इस फॉर्म में लाइएगा, नंबर ऑफ कार्बन देखना होता है, स्टार्टिंग फेज में प्रैक्टिस करने के लिए, और तब आप nomenclature में सही से लिख पाते हैं। तो ये हो गया कंडेंस फॉर्म। प्रैक्टिस कीजिए ट्वेल्व पॉइंट एक्सरसाइज जो आपका ट्वेल्व पॉइंट फोर है, ट्वेल्व पॉइंट फाइव है, ट्वेल्व पॉइंट सिक्स है, उसका प्रैक्टिस जरूर कीजिएगा। इसको पढ़ने के जस्ट बाद पूरा कंफर्म हो जाएगा आपको। अब बाकी रहा bond line structure. तो देखिए bond line structure जो है ना, कंडेंस का भी छोटा फॉर्म है, यानी कंडेंस में तो कार्बन कार्बन लिखना भी पड़ता है ना, बॉन्ड लाइन में नेसेसरी ही नहीं है कार्बन लिखना। अंडरस्टूड होता है कि लाइन जंक्शन पे कार्बन है, तो इसलिए वो सबसे आसान होता है लिखना, ठीक है। तो उसको भी एक बार देख लेते हैं हम लोग। ये देखिए bond line structure को समझना है। बॉन्ड लाइन देखिए यहाँ पे कंपाउंड मैंने लिख लिया, ठीक है, एक कम एक structure लिखा है। अब आप देखिए सबसे पहले जो आसान है उसको देखिए, C H three, C H two, C H three को बॉन्ड लाइन से दिखाना है, तो बॉन्ड लाइन से दिखाने का क्या होता है, जिगजैग मैनर में दिखाया जाता है, जिगजैग मैनर में दिखाते हैं, ठीक है। तो क्या हो गया कि आपको देखिए ऐसे ऐसे दिखाया और ऐसे दिखा दिया, ये हो गया ये C H three, C H two, C H three, क्योंकि अंडरस्टूड है कि ये जो लाइन है, लाइन का जो जंक्शन है वहाँ पे कार्बन है, यहाँ पे ये क्या हो गया, देखिए यहाँ टर्मिनल पे मिथाइल ग्रुप होता है, टर्मिनल पे मिथाइल ग्रुप और ऊपर जो हुआ वो सी एच टू ग्रुप हो गया। यहाँ पे क्या है, एक चीज़ समझना है कि कार्बन, कार्बन और हाइड्रोजन, जैसे यहाँ पे जो वैलेंसी है कार्बन का वो फुलफिल हाइड्रोजन से करना होता है, ये आपको जानकारी है। तो जैसे ये ऐसे लिखने का अर्थ है कि कार्बन का टेट्रावैलेंसी पूरा हो चुका है, अगर डबल बॉन्ड का नीड होगा तो डबल बॉन्ड भी डालते हैं इसमें, लेकिन इस तरीके से लिखने का मतलब है कि ये प्रोपेन लिख दिया गया C H three, C H two, C H three. ये समझाने के लिए आपको लिखा है, बॉन्ड लाइन में लिखने की ज़रूरत होती है नहीं, ठीक है। आप जैसे ये चीज़, जैसे पहले ये देखो आप, ये लिखना है तो इसके लिए क्या है, यहाँ से स्टार्ट होगा, मान लिया कि यहाँ से स्टार्ट किया ऐसे, तो ये सी एच थ्री हो गया, ये आपने ऐसे लिखा ना सिर्फ, तो ये सी एच थ्री हो गया। लेकिन जैसे ही आपने बेंट किया तो यहाँ पे क्या हो गया, सी एच टू हो गया। तो ये, और फिर यहाँ पे क्या है, अभी तक सी एच थ्री है, लेकिन फिर हमको आगे भी जाना है, यहाँ जाना है, सपोज देखते जाइएगा, यहाँ जाना है आपको, तो यहाँ आप चले गए, तो ये देखिए किस नंबर कार्बन पे सी एच थ्री ग्रुप है, वन टू थ्री पे, तो वन टू थ्री इसी कार्बन पे लटका हुआ है ना ये सी एच थ्री, तो इसी पे आप ऐसे लटका के छोड़ देना, तो ये हो गया कि आपने सी एच थ्री ग्रुप लिख दिया। समझ में आई बात, एक line C H three group को रिप्रेजेंट करता है। तो ध्यान से समझते हुए, और यहाँ पे जैसे देखिए आप एक दो तीन और ये चौथा कार्बन अपने आप कंप्लीट हो गया सी एच थ्री से, इसके आगे आपको नहीं जाना है। देखिए कितना आसान है, समझिए इस चीज़ को, बॉन्ड लाइन कैसे लिखा जाता है। यहाँ से आपने पकड़ा तो यहाँ एक दो तीन, तो एक दो तीन, तीसरे पे वैलेंसी लटक रहा है, तीसरे पे लटका दिया। जब nomenclature पढ़ाऊंगी तो आपको बताऊंगी कि यहाँ से काउंटिंग होता है ना कि इधर से। तो अभी मैं काउंटिंग नहीं सिखा रही हूँ आपको, आपको सिर्फ बॉन्ड लाइन लिखना सिखा रही हूँ, ओके। तो इस तरीके से ये हो गया। मान लीजिए कुछ और बड़ा सा लीजिए आप कोई दूसरा, तो आपको समझ में आ जाएगा।
सपोज कीजिए ये है C H three C H B R C H two C H three. अब इसको लिखना है, इसको कहेगा कि बॉन्ड लाइन में लिख के दिखाइए भैया, तो देखिए यहाँ ऐसे लिखेंगे आप तो ये सी एच थ्री हो गया यहाँ पे, ठीक है। उसके बाद यहाँ पे क्या है, सी एच के साथ बी आर है, तो कार यहाँ पे आप ऐसे लिखेंगे ऐसे, तो ये तो सी एच हो गया, बट बी आर लटकाना है तो बी आर आपको डालना होगा अलग से, क्योंकि ब्रोमीन जो है हिट्रो है, वो कार्बन और हाइड्रोजन जैसा नहीं है कि अंडरस्टूड है, वैसा नहीं है। ब्रोमीन है तो ब्रोमीन को आपको दिखाना है कि इस कार्बन पे ब्रोमीन भी प्रेजेंट है, ठीक है, ये दिखा दिया। उसके बाद ये आपका यहाँ पे क्या हो गया, सी एच टू हो गया, और इसके आगे ऐसे कर दिया तो सी एच थ्री हो गया। ये बात आई समझ में? तो इसको इतना शो नहीं करना है, इसको डायरेक्ट कैसे लिखते हैं हम लोग, ऐसे ऐसे ऐसे, और यहाँ पे लिख के ब्रोमीन। बात आई समझ में? ये हो गया bond line structure, bond line structure. तो इस तरीके से आपके बुक में भी प्रैक्टिस के लिए बहुत सारा एक्सरसाइजेज में दिया हुआ है, प्रैक्टिस कीजिए तभी आएगा। मतलब मैंने यहाँ पे सिर्फ समझाया है आपको कि किस तरीके से आपको करना है। उठाया तो सी एच थ्री। यहाँ पे आप एक चीज़ और समझ लें, टर्मिनल पे जो होता है वो किसको रिप्रेजेंट करता है। सपोज कीजिए कि ऐसा लिखा हुआ है, ऐसा ऐसा, तो ये जो पॉइंट आप देख रहे हैं, ये जो पॉइंट देख रहे हैं, और मान लिया कि कोई एक आपका ऐसे आपने एक लटका दिया कहीं ऐसे ऐसे, ठीक है, तो ये जो है ये, ये और ये तीनों क्या है, मिथाइल ग्रुप को दिखाएगा, यानी टर्मिनल जो है वो मिथाइल ग्रुप को। अब बताइए मिथाइल ग्रुप किसको कहते हैं, सी एच थ्री को बोलते हैं मिथाइल ग्रुप, ठीक है। टर्मिनल टर्मिनल है ये, टर्मिनल कार्बन है, तो ये हो गया आपका मिथाइल ग्रुप। तो इस तरीके से ये हो गया। अब देखिए, अब एक चीज़ और समझ लीजिए, लगे हाथ जो आपके एनसीईआरटी बुक में है उतना समझ लीजिए सब कुछ। अब साइक्लिक कंपाउंड की बात करेंगे। साइक्लिक कंपाउंड, तो साइक्लिक कंपाउंड तो नाम ही से क्लियर है कि साइक्लिक कंपाउंड है, तो वो मान लीजिए कि इस तरीके से शो किया गया है, C H two C H two C H two common होता है इसमें तो कार्बन, तो ये आप ऐसे भी लिख सकते हो, डायरेक्ट आप चाहो तो ऐसे भी लिख सकते हो, कोई दिक्कत नहीं है। अगर आप ऐसे लिखते हो, ठीक है, ये सब का नाम कैसे होता है, साइक्लिक, साइक्लोप्रोपेन, साइक्लोब्यूटेन, ये सब नॉमेनक्लेचर में पढ़ाऊंगी आगे मैं, इसलिए चैनल को सब्सक्राइब करना बिल्कुल नहीं भूलिए, सब कुछ समझ में आ जाएगा। इस तरीके से देखिए, हर जंक्शन पे एक कार्बन है, ऐसे आप जोड़ देंगे तो ये भी साइक्लोब्यूटेन हो गया। तो इस तरीके से आपको सिर्फ देखिए, अगर ये है दिया हुआ होगा क्या क्वेश्चन में, ये दिया है तो इसको लिखने कहेगा तो कैसे लिखेंगे। देखिए जहाँ जहाँ लाइन का जंक्शन है वहाँ पे आप कार्बन लिख लो, ठीक है।
है ना। उसके बाद हाइड्रोजन से टेट्रावैलेंसी पूरा कर दो, दो तो पूरा हो रखा है, दो हाइड्रोजन से पूरा कर दो, दो पूरा हो रखा है इसका, इधर से हाइड्रोजन डाल दो। बात आ रही समझ में? तो इस तरीके से यहाँ भी उसी तरीके से आप कर सकते हैं। जहाँ देखिए ये जंक्शन है तो यहाँ कार्बन, फिर सीधी लाइन, फिर कार्बन, फिर सीधी लाइन कार्बन, फिर सीधी लाइन कार्बन, और ऐसे हो गया। तो एक कार्बन का दो वैलेंसी पूरा, तो दो हाइड्रोजन पूरा करेगा। इस तरीके का एक्सरसाइज में भी आपके क्वेश्चन है, आप उसको कीजिएगा, ठीक है। तो आपको प्रैक्टिस कर लेना है, इलेवेंथ क्लास में आप ये प्रैक्टिस कर लीजिए ताकि आगे आपको कोई प्रॉब्लम नहीं हो, ठीक है। तो इस तरीके से इस वीडियो में मैंने आपको Structuralrepresetation बताया है। आसान है लेकिन एक बार ही देख लेने से आपके दिमाग में सब कॉन्सेप्ट घुस जाता है अच्छे से, ओके। तो I hope कि आपके समझ में सब कुछ आ गया हो। अगले वीडियो में मैं बताऊंगी आपको three D representation of organic compound. तो चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन को प्रेस कर लीजिए ताकि उसको भी आपको समझना बहुत ज़रूरी है। क्यों ज़रूरी है? जब आप आइसोमेरिज्म पढ़ते हैं तो वहाँ पे थ्री डी स्ट्रक्चर पर काम होता है, आर एस कॉन्फ़िगरेशन जब पढ़ना होता है तो वो जानना रहता है कि थ्री डी स्ट्रक्चर कैसे काम करता है। तो वो चीज़ मैं आपको यहाँ अगले वीडियो में सब सिखाऊंगी, तो उसके लिए तैयार रहिए। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए bye, thank you, take care, have a nice day.